नमस्कार दोस्तों, आज के वीडियो में मैं करूंगा Paytm share का टेक्निकल एनालिसिस। और दोस्तों हम देखेंगे इस शेयर में एक धमाकेदार तेज़ी कब आएगी, इस स्टॉक में हमारे बेस्ट बाइंग लेवल्स कौन से रहेंगे और अंत में हम ये भी डिस्कस करेंगे कि इस शेयर में हमारे शॉर्ट टर्म टारगेट्स क्या रह सकते हैं। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले अगर हम बात करते हैं Paytm share में इंपॉर्टेंट सपोर्ट लेवल की, तो यहाँ पर आप देख सकते हो इस शेयर में सिक्स थर्टी रुपीज़ का लेवल एक इंपॉर्टेंट सपोर्ट लेवल है। यहाँ पर आप देखो ये वाला लेवल, दोस्तों ये लेवल इंपॉर्टेंट सपोर्ट इसलिए क्योंकि यहाँ पर आप देख सकते हो इस शेयर ने मल्टी टाइम इसी लेवल पर सपोर्ट लिया है। तो यहाँ पर सिक्स थर्टी का लेवल एक अच्छा सपोर्ट है। अगर ये शेयर 630 का सपोर्ट तोड़ देता है तो उसके बाद इस शेयर में हमें एक बड़ी गिरावट देखने को मिल सकती है। उसके बाद दोस्तों इस शेयर में जो दूसरा सपोर्ट है वो है फाइव एटी रुपीज़ का लेवल। यहाँ पर आप देख सकते हो 580 का लेवल भी एक अच्छा सपोर्ट है क्योंकि पहले इस शेयर ने इसी लेवल पर सपोर्ट लिया था। दोस्तों अगर हम बात करते हैं इस शेयर में रेजिस्टेंस की, तो यहाँ पर आप देखो इस शेयर में five six hundred and fifty nine rupees का लेवल एक इम्पॉर्टेंट रेजिस्टेंस है। यहाँ पर आप देख सकते हो ये वाला लेवल, पहले भी आप देखो इस शेयर ने इसी लेवल पर रेजिस्टेंस फेस किया था और जैसे ये रेजिस्टेंस इस शेयर ने ब्रेक किया उसके बाद एक अच्छी तेज़ी आई थी और अभी भी ये शेयर इसी लेवल पर रेजिस्टेंस फेस कर रहा है। तो यहाँ पर 659 का लेवल एक महत्वपूर्ण रेजिस्टेंस है। दोस्तों आइए अब हम अप्लाई करते हैं इस शेयर में कुछ इंपॉर्टेंट टेक्निकल इंडिकेटर्स और देखते हैं ये टेक्निकल इंडिकेटर्स हमें क्या सिग्नल दे रहे हैं। तो जब तक यहाँ पर मैं एम ए सी डी और आर एस I apply कर रहा हूँ तब तक आप वीडियो को लाइक कर दीजिए और अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर दीजिए। तो यहाँ पर दोस्तों आप देख सकते हो अभी एम ए सी डी इंडिकेटर हमें एकदम न्यूट्रल दिखाई दे रहा है, ना तो एम ए सी डी बुलिश है ना तो बेरिश है। और दोस्तों आर एस आई का भी कुछ यही हाल है, आर एस आई की वैल्यू अभी 40 के इधर है और आप देखो आर एस आई एकदम अभी फ्लैट चल रहा है। तो दोनों टेक्निकल इंडिकेटर अभी तो हमें न्यूट्रल दिखाई दे रहे हैं। और दोस्तों अगर हम स्टॉक को भी देखते हैं तो स्टॉक का प्राइस भी आप देखो अभी एकदम साइडवेज पैटर्न में चल रहा है। तो अगर हम बात करते हैं इस शेयर में खरीदारी करने की, तो यहाँ पर अगर ये शेयर 660 के ऊपर जाता है तो उसके बाद इस शेयर में खरीदारी करने का एक सही मौका रहेगा। उसके बाद दोस्तों ये शेयर हमें सेवन फोर्टी सिक्स रुपीज़ तक जाता हुआ दिखाई दे सकता है। पर अगर ये शेयर रेजिस्टेंस ब्रेक नहीं करता और अगर ये शेयर अपना सपोर्ट तोड़ देता है तो यहाँ पर एक गिरावट आने की भी संभावना रहेगी। उसके बाद ये स्टॉक फाइव एटी रुपीज़ तक भी आ सकता है और अगर ये शेयर फाइव एटी का सपोर्ट भी तोड़ेगा तो यहाँ पर फाइव नाइनटीन रुपीज़ तक भी आ सकता है। तो यहाँ पर दोस्तों क्योंकि ये शेयर अभी एक साइडवेज पैटर्न में चल रहा है तो यहाँ पर ये शेयर अगर रेजिस्टेंस ब्रेक करता है तो एक अच्छी तेज़ी आएगी और अगर ये शेयर अपना सपोर्ट तोड़ता है तो एक बड़ी गिरावट आ जाएगी। तो दोस्तों अगर आपको खरीदारी करनी है तो आप तभी बाय करो जब ये शेयर इस लेवल के ऊपर जाता है। तो आज के वीडियो के लिए बस इतना ही। ये वीडियो का एजुकेशनल वीडियो था, इसलिए इस शेयर में मेरी कोई भी बाय सेल या होल्ड की सलाह नहीं है। धन्यवाद।